तो Power BI के अंदर Map Chart हम कैसे क्रिएट करते हैं, आज हम सिंपल Map Chart क्रिएट करेंगे। तो सबसे पहले हम जान लेते हैं कि Map Chart क्रिएट करने के लिए हमारे डेटा के अंदर कुछ फील्ड्स या कॉलम्स ऐसे होने चाहिए जिसके अंदर सिटी, स्टेट, कंट्री या पिन कोड्स अवेलेबल हों। अगर इनमें से कोई भी फील्ड हमारे डेटा के अंदर अवेलेबल होगी तो हम Map Chart क्रिएट कर सकते हैं। तो चार्ट को हम क्रिएट करते हैं। यहाँ पर हमारा चार्ट है मैप, इसके ऊपर हम क्लिक करेंगे। ये ब्लैंक चार्ट यहाँ पर आ गया है। अब यहाँ पर अगर हम ऑप्शंस को देखेंगे तो हमें बतानी है location, legend, latitude, longitude, bubble size. तो सिंपल चार्ट क्रिएट करेंगे। लोकेशन के अंदर हम सेलेक्ट करते हैं सिटी और बबल साइज के अंदर हम सेलेक्ट करते हैं सेल्स। यहाँ पर हम देखेंगे चार्ट हमारा अपडेट हो गया है। यहाँ पर हम देखेंगे तो मैप हमको शो हो रहा है और उसके ऊपर बबल्स हमको शो हो रहे हैं। मैप के अंदर हम देखेंगे तो अभी हमको कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है। अभी हम यहाँ पर देखेंगे तो ये पार्ट है मैप के अंदर इंडिया का। अब चार्ट के अंदर जूम करने के लिए जहाँ पर हमको जूम करना है हम वहाँ पर आ जाएंगे। अब माउस से हम स्क्रॉल डाउन करेंगे तो चार्ट हमारा जूम इन हो जाएगा। तो ये चार्ट है हमारा इंडिया का। अब चार्ट के अंदर हम कहीं भी मूव करना चाहते हैं तो यहाँ पर हम मूव भी कर सकते हैं। अब चार्ट के अंदर हम देखेंगे जो हमारे बबल्स हैं, ये ब्लू बबल हमको शो हो रहे हैं। तो ये बबल्स हमारी सेल्स को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। यहाँ पर लोकेशन के अंदर हमने सेलेक्ट किया था सिटी, तो जिस सिटी के अंदर ज़्यादा सेल होगी वहाँ पर सर्कल बड़ा बनेगा, जहाँ सेल कम होगी वहाँ पर सर्कल छोटा बनेगा। अब यहाँ पर लेजेंड के अंदर हम कोई फील्ड सेलेक्ट कर लेते हैं। जैसे यहाँ पर अभी हम कैटेगरी को सिलेक्ट कर लेते हैं। चार्ट को जूम इन करेंगे। यहाँ पर हम देखेंगे हमारे पास तीन कैटेगरी थी, फर्नीचर, ऑफिस सप्लाईज और टेक्नोलॉजी। तो कैटेगरी वाइज हम यहाँ पर सेल्स देख सकते हैं। ये चंडीगढ़, लखनऊ, रायपुर, यहाँ पर हमारी फर्नीचर की सेल है। ऐसे ही यहाँ पर ये ऑफिस सप्लाईज। यहाँ पर हम देखेंगे दिल्ली हमारी एक ऐसी स्टेट है जहाँ पर तीनों ही कैटेगरी के प्रोडक्ट्स सेल हुए हैं। ऐसे ही हम चार्ट को यहाँ से मूव करते हैं।
ये हमारे यूनाइटेड स्टेट्स का डेटा है। यहाँ पर हम देख सकते हैं जो हमारी सेल्स हैं वो किस कैटेगरी के अंदर कहाँ पर कैसी हुई है। तो ये हमने जाना है Map Chart.